मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. लगातार हो रही बारिश की वजह से ठाणे और मुंबई के कई हिस्सों में पानी भरने की खबर सामने आई है। साथ ही ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। आपको बता दें कि भारी बारिश होने की वजह से ठाणे के वंदना डिपो के पास की ये तस्वीरें हैं, जहां तेज़ बारिश होने की वजह से सड़कों पर भारी जल जमाव देखा जा सकता है। वहीं बारिश से मुंबई और आसपास में जलापूर्ति करने वाले झील उफान पर है। तानसा और विहार झील ये पूरी तरह से उफान पर है। बीएमसी ने बताया है कि मुंबई को पानी आपूर्ति करने वाले सात जलाशयों में से विहार और तानसा और तुलसी झीलें उफान पर हैं। मुंब्रा शहर के खाड़ी से अवैध तरीके से रेती निकालने वालों पर ठाणे राजस्व विभाग के अधिकारियों ने अवैध रेती निकालने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले करीब एक करोड़ के उपकरण को नष्ट कर दिया है। ठाणे तहसीलदार युवराज बांगर ने मीडिया को बताया है कि मुंब्रा में खाड़ी से बड़ी पैमाने पर रेती निकालने का कारोबार किया जाता है और यहाँ पर छापेमारी की गई और नाव सहित करीब एक करोड़ रुपए के उपकरण नष्ट किए गए हैं। महाराष्ट्र के ठाणे में बलात्कार के मामले में स्वयंभू बाबा को गिरफ्तार किया गया है। साठ साल के स्वयंभू बाबा ने एक पैंतीस साल की महिला को बुरी आत्माओं से छुटकारा दिलाने के नाम पर उसके साथ बलात्कार की घटना को अंजाम दिया, लेकिन अब बाबा शंभू को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गाड़ियों में तोड़फोड़ करने वाले और उसे जलाकर इलाके में दहशत फैलाने वाले आरोपियों को पुलिस ने सड़क पर जुलूस निकाल दिया है। मामला महाराष्ट्र के नासिक का है, जहां ये युवक इलाके में दहशत फैलाने के इरादे से पहले गाड़ियों में तोड़फोड़ करते थे और आगजनी भी करते थे, लेकिन आरोपियों को पुलिस ने पकड़ा और सड़क पर इनका जुलूस निकाल दिया। सड़क किनारे एसटी बस का इंतजार कर रहे यात्रियों के पास एक तेज रफ्तार डंपर डिवाइडर को तोड़ते हुए पहुंच जाता है, लेकिन वक्त रहते यात्री वहां से हट जाते हैं, जिसकी वजह से कई यात्रियों की जान बच गई है। ये वीडियो मुंबई आगरा हाईवे का बताया जा रहा है। दिन दहाड़े एक व्यापारी से लाखों रुपए लूट की घटना को अंजाम देने का मामला सामने आया है। वीडियो महाराष्ट्र के संभाजी नगर का है। लूट के लाखों रुपए लेकर भागता हुआ ये शख्स सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि भागते हुए ये युवक आगे एक बाइक पर बैठकर फरार हो जाता है। यूपी के कौशाम्बी में चार महीने के बच्ची से रेप की कोशिश की गई। रेप की कोशिश करने वाले अधेड़ उम्र के शख्स पर यह आरोप लगा है कि बच्ची के प्राइवेट पार्ट के साथ इस शख्स ने छेड़खानी की और खून निकलने लगा। खून से लथपथ हालात में जब मां ने देखा तो इसकी शिकायत पुलिस में दर्ज कराई और पुलिस ने इस अधेड़ उम्र के शख्स को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेज दिया है।
यूपी के गोंडा पुलिस ने नकली नोट बनाने वाले गिरोह का भंडाफोड़ करते हुए दो लोगों को गिरफ्तार किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इनके पास से निन्यानवे हज़ार छः सौ रुपये नकली और दस हज़ार रुपये असली और कुछ नशीले पदार्थों के साथ एक बाइक बरामद किया गया है। गोंडा जिले के उमरी बेगमगंज पुलिस को अपराधियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में ये बड़ी कामयाबी मिली है। डॉल्फिन का शिकार कर उसे खाने के आरोप में पांच लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया गया है और उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया है। मामला यूपी के कौशाम्बी का है, जहां फोटो वायरल होने के बाद वन विभाग ने इस पूरे मामले को लेकर कार्रवाई की है।